इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम पर लें। डॉक्टर द्वारा बताए गए समय से अधिक या अधिक समय तक इससे न लें क्योंकि इससे हानिकारक प्रभाव हो सकते हैं। यह आम तोर पर कम या कोई साइड इफेक्ट वाली सुरक्षित दवा है। हालां कि यदि आप दवा लेने पर किसी भी लक्षन का अ न दवा ले रहे हैं। यह इस दवा का उप्योग करने के लिए आपकी सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। कैल्शियम की कमी, विलकल के दो साथ सौफ जल कैप्स socially एक पोशन पूरक है जो कैल्शियम की कमी के इलाज में मदद करता है। यह कैल्शियम के अफशोशन में यह हड़ियों की बृद्धी और विकास में मदद करता है साथ ही ऑस्टियोपरोसिस जैसे हड़ियों के विकारों के जोखिम को कम करता है। विकल के दो साथ सौफ्ट जल कैपसूल नसों, कोशिकाओं, मानस्पेशियों और हृदै के सामान्य कामकाज के लिए भी आवश्यक है। के सामान्य दुष प्रभाव. सीमित देटा उपलब्ध है. विल्किल के दो साथ सॉफ्ट जेलेटिन कैपसूल का उपयोग कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अब धी में लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, क्रश या तो चैलिट्रियोल, कैल्शियम, कार्बोनेट, जिनक, मैगनिशियम, बिटामिन के 2-7, मिथाइल को बाला मिन और एल मिथाइल फोलेट. केल्सियूल, विटामिन D का सक्रियर रूप है. यह आपके रक्त में विटामिन D के स्तर को बढ़ाता है. यह बदले में आपके आंसे पोशक तत्वप्रदान करता है और समग्र स्वास्थे में सुधार करता है। मेगनीशियम एक एंटासिड है जो पेट में अत्यधिक एसिड को बैसर करता है। विटामिन के 2-7 कैल्शियम के चयाप्चे में एक केंद्रिय भूमिका निभाता है, जो आपकी हड़ियों और दातों में पाया जाने वाला मुख्य खनिज है। विटामिन के 2-7 कैल्शियम बाध्यकारी क्रियाओं को सक्रिय करता है। मेट्रिक्स ग्ला प्रोटीन और ओस्टियोकेलसिन जो हड़ियों के स्वास्थय को बनाने और बनाये रखने में मदद करते हैं। मिथाइल को बाला मिन विटामिन B12 का एक रूप है जो शरीर में इसके स्थर को ठीक करता है जिससे कुछ निम्या और तंत्रिका संबंदी समस्याओं के इलाज में मदद मिलती है। एल मिथाइल Follit Follic Acid का प्राथमिक जैविक रूप से सक्रिय आइसो महा और प्रचलन में Follit का प्राथमिक रूप है। Folic Acid Vitamin B का एक रूप है. यह लाल रक्त कोशिकाओं के निर्मान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो पूरे शरीर में आक्सीजन ले जाती है. एजन में बच्चे के मस्तिश्क और रीर की हड़ी के विकास में इसकी भूमिका के कारण यह गर्भावस्था में भी आवश्यक है. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद.